जय हिंद। न्यू स्टडी 24 में आप सभी का स्वागत है। हम लोग पिछले की वीडियो में चर्चा किए थे baudh_dharm की इंट्रोडक्शन, परिचय और baudh_dharm के सिद्धांत के बारे में काफ़ी विस्तार से चर्चा किए थे। आज के इस वीडियो में हम लोग baudh_dharm के सिद्धांत, बौद्ध साहित्य के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे और साथ में बौद्ध संगति और कुछ विविध तत्व देखेंगे जहां से क्वेश्चन आता है। और धर्म से एक क्वेश्चन हर कंपटीशन में महत्वपूर्ण होता है, इसीलिए धर्म को हम लोग विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। तो यदि आप अभी तक आप इस चैनल पे नहीं आए हैं तो आप इस चैनल पे आकर इसे सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर जरूर करें, क्योंकि हमारी मेहनत को और बल देता है। तो चलिए हम लोग आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं बौद्ध साहित्य। आज हम लोग देखते हैं क्या बौद्ध साहित्य। तो इससे पहले हम लोग चर्चा किए थे आनंद के बारे में। तो आनंद के ही कहने पर क्या हुए थे, baudh_dharm में एक महिला को भी एंट्री दिया था। यहाँ तक हम लोग क्या किए थे, पढ़ लिए थे। और सबसे पहली महिला जो आई उसकी ही अपनी सौतेली माँ गौतमी थी। तो यहाँ तक हम लोग चर्चा किए थे। आज बौद्ध साहित्य के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं तो बौद्ध साहित्य में देखेंगे baudh_dharm की सबसे प्राचीनतम ग्रंथ है जिसे त्रिपिटक कहते हैं। क्या कहते हैं? त्रिपिटक। baudh_dharm के सबसे प्राचीनतम जो ग्रंथ है उन, उसे हम लोग क्या कहते हैं? त्रिपिटक। और त्रिपिटक को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। कितने भागों में? तीन भागों में डिवाइड किया गया है, विनय पिटक, सूत पिटक और अभिधम्म पिटक। मतलब तीन ग्रंथों के सम्मिलित रूप, रूप को हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ त्रिपिटक कर रहे हैं। और त्रिपिटक जो है वो पाली भाषा में रचित है। मतलब त्रिपिटक का जो रचना किया गया है वो किस भाषा में, तो पाली भाषा में। आप इसे याद रख सकते हैं और ये इंपॉर्टेंट है, आप साथ में इसे नोट्स भी बनाते चले। तो त्रिपिटक और ये किसके नेतृत्व में यहाँ लिखा गया, तो उपाली के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में? उपाली। उपाली के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में लिखा गया, तो उपाली के नेतृत्व में क्या किया गया, विनय पिटक का रचना किया गया। और विनय पिटक में baudh_dharm के जो जितने भी नियम हैं, जैसे उनके भिक्षुक थे या जो baudh_dharm अपनाते थे तो baudh_dharm को भी अपना कुछ नियम कायदा कानून था। तो उस कायदा कानून को के बारे में जो चर्चा विस्तार पूर्वक चर्चा किसमें किया गया है, तो विनय पिटक में किया गया है। इसके बाद है सूत पिटक। और सूत पिटक का रचना कौन किया है, तो आनंद। आनंद किसका प्रिय शिष्य है, तो गौतम बुद्ध का सबसे प्रिय शिष्य आनंद।
आनंद है। तो आनंद किस, किसका रचना किए? तो सूत पिटक का रचना किए। गौतम बुद्ध जो जितने भी अपना विचार रखे उन विचार को एक ग्रंथ का रूप दिया। किसके नेतृत्व में? आनंद के नेतृत्व में, सूत पिटक में। और अधिधम पिटक, अधिधम पिटक का किसके नेतृत्व में लिखा गया? तो मोगलीपुत्र तिष्य के नेतृत्व में लिखा गया। किसके नेतृत्व में? मोगलीपुत्र। किसके नेतृत्व में लिखा गया? तो मोगल, मोगलीपुत्र तिष्य के नेतृत्व में क्या किया गया है? अधिधम पिटक, पिटक का संलग्न किया गया है, मतलब रचना किया गया है। तो आप यहां तक समझ गए। इसमें हम लोग क्या देखें कि बौद्ध ग्रंथ की जो सबसे प्राचीनतम ग्रंथ है वो त्रिपिटक है। कितने भागों से मिलकर त्रिपिटक बना है? तो तीन भाग से, विनय पिटक, सूत पिटक और अधिधम पिटक। और अधिधम पिटक में baudh_dharm का दर्शन जैसे जितने भी स्तूप या तीर्थ स्थल हैं उन सभी का वर्णन अधिधम पिटक में किया गया है, तो इसे रख सकते हैं। साथ में हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बौद्ध संगति। क्या देखते हैं आज? बौद्ध संग, संगति का यहाँ तात्पर्य अब समझ, समझने वाली बात है कि बौद्ध संगति का तात्पर्य क्या होता है। संगति का मतलब होता है baudh_dharm के जितने भी जानकार थे वो एक जगह इकट्ठा होकर बात का वार्तालाप किए। एक जगह इकट्ठा होकर क्या किए? एक सभा का आयोजन किए, जिस सभा में अपना अपना वक्तव्य रखे और जितने भी अशुद्धियाँ थी, जितने भी धर्म में बुराइयां आ गई थी, जितने भी विवादित तत्व थे, उन सब का निपटारा इस संगतियों के माध्यम से करने का कोशिश किया गया। तो चलिए हम क्रम से देखते हैं। सबसे पहला बौद्ध संगति का संगति जो हुआ वो चार सौ तिरासी बीसी में है। कितना बीसी में? चार सौ तिरासी बीसी में। और स्थान जो है वो राजगिरी में हुआ। और उस टाइम में baudh_dharm के अध्यक्ष कौन थे? तो महाकश्यप। कौन थे? महाकश्यप। और उस टाइम में राजगिरी जो क्षेत्र थे उस क्षेत्र के जो शासक थे कौन थे? तो वो अजात शत्रु थे। और उस समय में हुआ क्या, तो उसका जो प्रमुख बिंदु में हम लोग देखेंगे तो उस टाइम में विनय पिटक और सूत पिटक का क्या किया गया, रचना किया गया। तो आप इसे रख सकते हैं याद। अब चलते हैं द्वितीय। द्वितीय जो हुआ जस्ट 100 वर्षों के बाद, 100 वर्षों के बाद तीन सौ तिरासी बीसी। और ये जो हुआ वो वैशाली में है, वैशाली में हुआ। और उस टाइम जो अध्यक्ष थे baudh_dharm के वो थे सबकमीर। कौन थे? सबकमीर थे। और सबकमीर, और उस टाइम में वैशाली के जो शासक थे वो कालाशोक थे। कौन थे? कालाशोक। और इस टाइम में ये जो बैठक का जो मुख्य उद्देश्य रहा कि द्वितीय बैठक क्यों किया गया, द्वितीय संगति का आयोजन किया गया था। तो विनय पिटक को जो रचना किया गया था ना, उसमें जो है दस ऐसे बिंदु थे जो विवादित थे। उसमें baudh_dharm के ही कुछ जानकार लोग उसका विरोध कर रहे थे। तो इसी विरोध को समाप्त करने के लिए क्या गए थे, द्वितीय बैठक किए गए थे। अब हम लोग देखते हैं तृतीय बैठक। तृतीय बैठक दो सौ इक्यावन बीसी, कितने बीसी? दो सौ इक्यावन बीसी में किया गया। और ये पाटलिपुत्र जो कि वर्तमान में पटना, पटना वाले प्रांत है। और इसका जो अध्यक्ष थे उस टाइम में वो मोगलीपुत्तिष्य थे। और उस टाइम में जो शासक थे पटना प्रांत के वो कौन थे? अशोक थे। और इस टाइम में जो क्या गया, अशोक के जो टाइम में क्या गया, अभिधम्म पिटक, जितने भी तीर्थ स्थल है उसका जो वर्णन किया गया, संग्रहित किया गया है, अभिधम्म पिटक में किया गया। और चतुर्थ जो हुआ, चतुर्थ हुआ वो सबसे मेन मुद्दा है कि baudh_dharm अब दो गुट में बट गए थे। प्रथमी शताब्दी मतलब बीसी वाले ईस्वी खत्म हो गए, ईसा मसीह के जिस वर्ष जन्म हुए उसी वर्ष क्या हुए, चतुर्थ क्या हुए, बौद्ध, बौद्ध साहित्य का क्या किया गया, आयोजन किया गया। और कुंडलवन, ये जगह कुंडलवन कहाँ है? वो कश्मीर में है। कहाँ? कश्मीर में, कश्मीर प्रांत में है। कश्मीर प्रांत में क्या किया गया, इसका आयोजन किया गया। और, और उस टाइम में जो अध्यक्ष थे उसका वसुमित्र थे। कौन थे अध्यक्ष? वसुमित्र थे। और उस टाइम में शासन को, शासक कौन था, किसका शासन चल रहा था? कनिष्क का शासन चल रहा था। कुंडलवन में किसका शासन था? कनिष्क का शासन था। और उस टाइम में क्या हुए, baudh_dharm, धर्म दो भागों में बट गए। दो भाग, एक बट गए हीनयान और एक बट गए महायान। तो नाम से ही स्पष्ट है, हीनयान जो पुराने स्वभाव के थे, जो baudh_dharm के जो प्राचीन बात दिए गए थे, उन सभी का जो फॉलो किए, पालन किए, वो हीनयान के अंतर्गत आए। और जो इस baudh_dharm में परिवर्तन लाना चाहते थे, परिवर्तन में विश्वास रखते थे, वो क्या किए, महायान का समर्थन किए। और इस प्रकार से baudh_dharm दो भागों में विभाज-, विभाजित हो गया, हीनयान और महायान में। तो यहाँ कुछ अंतर हम बता देते हैं। हीनयान, हीनयान में baudh_dharm को देवता नहीं माना जाते थे, baudh_dharm को महापुरुष मानते थे। पर महायान में गौतम बुद्ध को देवता माने जाने लगे। और सबसे पहले मूर्ति पूजा का कहीं से साक्ष्य मिलता है तो वो यहीं से मिलता है कि baudh_dharm से ही मूर्ति पूजा का प्रारंभ हुआ। और महायान वाले baudh_dharm को, गौतम बुद्ध को भगवान मानने लगे।
तो चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, एक बार इस टॉपिक को क्या करते हैं, रिकॉल कर लेते हैं, फिर से रिकॉल करते हैं। तो बौद्ध संगति हम लोग देखें, प्रथम जो हुए वो राजगिरी, उस टाइम में अध्यक्ष थे महाकश्यप, और वो चार सौ तिरासी बीसी में उस टाइम में शासक थे अजात शत्रु, और विनय पिटक और सूत्र पिटक का क्या किया गया, इसमें रचना किया गया। द्वितीय जो हुआ वो वैशाली में हुआ, और वैशाली में उस टाइम के जो शासक थे कालाशोक थे, और baudh_dharm के जो अध्यक्ष थे वो सबक मीर थे। और इस टाइम में विनय पिटक के जो दस विवादित बिंदु थे उस पे उसे सुलझाने के लिए क्या किया गया, द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया। तृतीय जो हुआ वो पाटलिपुत्र, जो कि वर्तमान के पटना प्रांत में है, मौग मोगलीपुत्र तीस, तीसरे उस टाइम में अध्यक्ष थे, और उस टाइम के जो शासक थे वो अशोक के शासनकाल में हुआ था। और अभिधम्म पिटक का क्या किया गया था, संलग्न किया गया था, रचना किया गया था। और चतुर्थ जो है तो चतुर्थ जो ईसा मसीह के जन्म के टाइम या प्रथम शताब्दी में क्या किया गया, इसका आयोजन किया गया। और ये कुंड, कुंडलवन कश्मीर, कश्मीर में जो वर्तमान के कश्मीर प्रांत है उसमें किया गया। और उसके टाइम के जो अध्यक्ष थे वसुमित्र थे, और शासक थे जो थे वो कनिष्क थे। और इस टाइम में baudh_dharm का दो भागों में विभाजन हो गया। अब देखते हैं हम लोग विविध, विविध के बारे में चलते हैं। कुछ ऐसे भी टॉपिक है जहां से इसमें क्या आते हैं, क्वेश्चन आते हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इसी, इसलिए आप इसे सब, इन सबों को आप नोट्स जरूर बनाइए। जैसे सोलह महाजनपद का वर्णन किस पुस्तक में किया गया है या किस ग्रंथ में किया गया है, तो अंगुत्तर निकाय में। किसमें किया गया है, अंगुत्तर निकाय में किया गया है सोलह महाजनपद का वर्णन। और एक और भी टॉपिक है, जैसे कि बौद्ध भिक्षुक जो थे नागसेन, कौन थे, नागसेन। बौद्ध भिक्षुक नागसेन एवं यूनान के जो राजा थे मिनांडर का जो के बीच में एक दार्शनिक रूप, क्योंकि नागसेन जो थे एक कवि, कवि थे, तो उस टाइम में क्या हुए, तो उस टाइम में उसके दार्शनिक वार्तालाप हुए, और दार्शनिक वार्तालाप का जो वर्णन किया गया है वो मिलिंद पान्हो में क्या किया गया, इसका वर्णन किया गया। किसमें, मिलिंद पान्हो में। तो यहाँ ये सब जितना भी टॉपिक हम लोग चर्चा कर रहे हैं काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे महाजनपद का वर्णन तो अंगुत्तर निकाय में, नागसेन और यूनानी राजा मिनांडर का दार्शनिक वार्तालाप मिलिंद पान्हो में, जातक में किसका वर्णन किया है, तो बुद्ध, बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाओं का जो जितने भी कथा है उस सब का वर्णन किसमें किया गया, तो जातक में किया गया है।
गंधार कला का संबंध किससे है? तो baudh_dharm से। यहाँ कला वाला में बार बार क्वेश्चन फंसाता है। यहाँ गंधार कला और एक आता मथुरा कला, दो कला काफी प्रसिद्ध है। तो मथुरा कला का यदि संबंध बोले किससे है तो वो आप याद रखिएगा जैन धर्म से। किससे? मथुरा जैन धर्म से। और गंधार कला तो baudh_dharm से, आप इसे जरूर याद रखिएगा। बोधि वृक्ष को किसने कटवा दिया? तैयब शासक जो थे शशांक, क्या कहते हैं, बोधि वृक्ष को क्या किए? कटवा दिए। महायान शाखा के जो पोषक शासक, शासक थे, महायान शासक के जो उसको जो बहुत ज्यादा मानते थे, तो वो कौन शासक थे? तो कनिष्क और हर्षवर्धन। क्या कौन थे? कनिष्क और हर्षवर्धन थे, जो क्या करते थे, महायान शाखा को काफी मानते थे। इसके बाद देख कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे कि सम्राट अशोक, हम लोग देखे हैं अशोक baudh_dharm अपना लिए। तो baudh_dharm में क्या किया, अपने पुत्र महेंद्र और अपने पुत्री संघमित्रा को क्या किए, baudh_dharm की प्रचार प्रसार के लिए श्रीलंका भेजे और वहां baudh_dharm का प्रचार किया। तो इससे baudh_dharm का काफी विकास हुआ। तो ये बौद्ध संगति के जो क्रम में है baudh_dharm का काफी विकास हुआ। और ये कनिष्क, कनिष्क के टाइम में baudh_dharm दो भागों में विभाजित हुए और यहीं से मूर्ति पूजा प्रारंभ हुआ। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताएं और इस चैनल को शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।